studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज़ादी से लेकर अभी तक अगर आप देखेंगे भारत की जो geopolitics के अंदर स्ट्रैटेजी रही है वो थोड़ी डिफेंसिव रही है। मतलब भारत ने कभी भी आगे बढ़ चढ़कर चीज़ों को शायद काउंटर नहीं किया है, लेकिन पिछले कुछ समय से चीज़ें काफ़ी बदल रही हैं और इसी से रिलेटेड एक बड़ी खबर ये सामने आई है कि भारत एशिया और अफ्रीका के कई देशों में जो डिफेंस अताशे है वो भेज रहा है। ये खबर आप देख पाओगे, China wary India sends defence attache to African Asian nations in a first. पहली बार ऐसा होने जाएगा कि कई देशों में भारत का पहला अताशे होगा। तो ये होता क्या, व्हाट इज अताशे एंड ये कैसे भारत को मदद करेगा? आपको पता ही है कि हमारा कोशिश है कि जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो भी यहां पर बढ़ाया जाए, तो उसमें भी ये काफी मदद करने वाला है। तो बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल से हमारा नया बैच स्टार्ट हो रहा है। ये एक ऐसा बैच है जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करके आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। देखिए, जैसा मैं आपको कह रहा था कि भारत एशिया और अफ्रीका के कई देशों में जो अताशे है वो भेज रहा है। मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में कि ये डिफेंस अताशे होता क्या है, लेकिन स्पेशली आप देखोगे अफ्रीका का ये जो कॉन्टिनेंट है यहां पर कई देश जैसे इथियोपिया हो गया, यहां पर मोजाम्बिक हो गया, आइवरी कोस्ट हो गया, इस तरह के कई स्ट्रैटेजिक जो प्लेसेज हैं जहां पर भारत को काफी मदद हो सकती है वहां पर भेज रहा है। इसके अलावा एशिया की अगर हम बात करें, फिलीपींस हो गया, फिर अर्मेनिया आपको पता ही है, यहां पर अर्मेनिया अजरबैजान का जो युद्ध लगातार चलता रहता है तो वहां पर भी हमारा एक अताशे होगा। और साथ ही साथ यूरोप के अंदर जो पोलैंड है वहां पर भी हम अपना एक अताशे ओपन करने जा रहे हैं। और ये बेसिकली जो हमारी बॉर्डर ब्रॉडर पॉलिसी इनिशिएटिव लिया जा रहा है सरकार के द्वारा, ताकि कुछ रीजन्स में जो जियोपॉलिटिकल राइवलरीज चल रही हैं उसको हम काउंटर कर सकें। क्योंकि आपको पता ही है किस तरह से जो china का इन्फ्लुएंस है, चाहे आप अफ्रीका की बात करिए, एशिया की बात करिए, लगातार एक्सपैंड होते जा रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर हम उसको काउंटर नहीं करेंगे तो ये भारत के लिए मुसीबत हो सकती है। खैर, इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताता हूं। अफ्रीका में एक बहुत ही टाइनी कंट्री, एक बहुत ही छोटा सा देश है, आपको पता होगा जिबौती के बारे में। ये इथियोपिया के जस्ट साइड में आप देख सकते हो, यहां पर है जिबौती, ठीक है। अब जिबौती अगर आप देखोगे है तो ये छोटा सा देश, लेकिन वहां पर china की भी मिलिट्री बेस है और भी कई सारे देशों का मिलिट्री बेस है। तो वहां पर ऑलरेडी भारत का एक डिफेंस अताशे मौजूद है, उसके बावजूद भी हम एक और नया डिफेंस अताशे जो है वहां पर भेज रहे हैं। इसका कारण यह है इसकी स्ट्रैटेजिक लोकेशन, क्योंकि आपको पता है बैब एल मैंडेब जो स्ट्रेट है यहां पर वो गल्फ ऑफ गल्फ जो है आपका यहाँ पर गल्फ ऑफ एडन और रेड सी को एक तरह से कनेक्ट करता है। तो ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और इसी को ध्यान में रखते हुए कहीं ना कहीं भारत ये एक बड़ा कदम लेने जा रहा है। खैर, इसके बारे में हम आगे समझें। सबसे पहले तो हमें जानने की जरूरत है कि ये डिफेंस अताशे या फिर मिलिट्री अताशे ये होता क्या है। देखो, ये कई सारे एरियाज में हमें काम दे सकता है। इसमें क्या है ना कि बेसिकली भारत क्या करेगा कि अपने जो सिविलियन या फिर जो मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं उनको भेजेगा उन देशों के अंदर। जो जो देश की मैं बात कर रहा हूं यहां पर, वहां पर मिलिट्री ऑफिशियल्स को भेजा जाएगा, ऑफिसर्स को भेजा जाएगा। और वो लोग क्या करेंगे, वो लोग बेसिकली उस देश और भारत के बीच में, जितने भी देशों में हम भेज रहे हैं उनके बीच और भारत के बीच में यहां पर जो एक स्ट्रैटेजिक टाइज होता है उसको एक प्रकार से लाने की कोशिश की जाएगी। मतलब जो मिलिट्री टू मिलिट्री टाइज होता है ना, वो किया जाएगा। आप सबको पता है कि दो देश के बीच में जो एक संबंध होता है वो डिप्लोमेटिक टाइज जिसको हम कहते हैं, उसमें आपको एम्बेसीज देखने को मिलेगी, हाई कमीशंस देखने को मिलेंगे। उसी प्रकार से अगर हम मिलिट्री लेवल की बात करें तो वहां पर आपको ये जो मिलिट्री ऑफिशियल्स जब भेजे जाते हैं स्पेसिफिक पर्पस के लिए तो उसको डिफेंस अताशे कहते हैं। और इसकी वजह से क्या होता है कि दोनों देश के बीच के जो मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशंस हैं वो इंप्रूव होते हैं। इसके साथ साथ अगर मान लो भारत कई सारे डिफेंस का एक्सपोर्ट करना चाहता है, अपना ब्रह्मोस भेजना चाहता है, तेजस को बेचना चाहता है, तो वो हम इस अताशेस के माध्यम से और ज्यादा डीप, क्योंकि जब तक आप रिलेशंस नहीं बनाओगे देशों के साथ तब तक आप ये एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं सोच है भारत की जिसकी वजह से हम ये करने जा रहे हैं। और इसके अलावा भी यहां पर आप देख सकते हो जो एक नेशनल सिक्योरिटी का ऑब्जेक्टिव होता है ना, क्योंकि आप समझिए अभी रिसेंटली आपने देखा होगा यहां पर जो पूरा अरेबियन सी है, ये जो रेड सी हो गया, गल्फ ऑफ एडन हो गया, इंडियन ओशन वाला पूरा इलाका हो गया, वहां पर काफी सारे हमले करने की कोशिश की गई है, स्पेशली हौतीज वगैरह के द्वारा, सोमालियन पायरेट्स के बारे में आपको पता है। तो कहीं ना कहीं अगर हमें उन सब चीजों को काउंटर करना है, अपने आप को सुरक्षित रखना है, तो इन देशों के साथ रिलेशंस मजबूत करना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। खैर, यहां पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज और बताता हूं। देखो क्या है ना कि जो ऑलरेडी अताशे हैं वो आपको भारत के कई और देशों में भी देखने को मिलेंगे। जैसे कि अगर हम बात करें लंदन के अंदर, यूके के अंदर आपको देखने को मिलता है, फिर रशिया का जो मॉस्को हो गया वहां पर भी हमारा ऑलरेडी अताशे मौजूद है। लेकिन क्या हो रहा है कि वहां पर ऑलरेडी काफी सारे मिलिट्री ऑफिसर्स होंगे जो मौजूद हैं, जिनकी शायद आज के डेट में उतनी आवश्यकता नहीं है। तो भारत जो है वो रैशनलाइजेशन करने की कोशिश कर रहा है, मतलब जहां पर ज्यादा मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं उनको उन जगहों पर भेजा जाए जहां पर हमारा अताशे मौजूद नहीं है। और इसी की वजह से आप कह सकते हैं कि जो रैशनलाइजेशन की पॉलिसी है वो भारत ने अपनाई है और स्ट्रैटेजिक पर्पस को ध्यान में रखते हुए इन लोकेशंस पर भेजे जाएंगे। खैर, यहां पर एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको समझना है कि ये जो कदम लिया गया उसमें सबसे मेजर फोकस है अफ्रीका। चाहे मोजाम्बिक की बात करें, इथियोपिया की बात करें, आइवरी कोस्ट की बात करें, ये स्ट्रैटेजिक एंगेजमेंट इन देशों के साथ भारत करना चाहता है। और कई सारे अफ्रीकन कंट्रीज खुद से उन्होंने भारत को बोला है कि हम चाहते हैं कि आप अपने अताशे को भेजो, अफ्रीका के अंदर भेजो, ताकि उनके साथ मिलिट्री जो प्लेटफॉर्म है, इक्विपमेंट है, हार्डवेयर है, वो हम शेयर कर सकें। पिछले कुछ साल में भी आपने देखा होगा भारत ने डेवलपिंग कंट्रीज को लेकर जो सदर्न ग्लोबल साउथ जिसको हम बोलते हैं ना, जो जो गरीब देश हैं अफ्रीका में या फिर डेवलपिंग कंट्री हैं, उनको एक तरह से बढ़ाने में भारत ने कई सारे वॉइसेस को रेस किया है। आपको याद होगा पिछले साल जब जी ट्वेंटी हुआ था तो 55 नेशंस का ये जो पूरा अफ्रीकन यूनियन है उनको हमने जी ट्वेंटी में शामिल कराया था। ऑलरेडी जी ट्वेंटी में 19 कंट्रीज प्लस यूरोपियन यूनियन मौजूद थे, लेकिन यहां पर अफ्रीकन यूनियन को भी इसके अंदर शामिल करा लिया गया है। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं अफ्रीका के अब देशों को लगता है कि भारत उनके साथ खड़ा है, चाहे कुछ भी हो जाए। और इसी की वजह से अब क्या है कि भारत के पर्सपेक्टिव से भी आप देखोगे तो china ने जिस तरह का प्रेजेंस रख रखा है अफ्रीका के अंदर, उसको काउंटर करने में ये सारे जो कदम हैं वो काफी कारगर साबित हो सकते हैं। खैर, यहां पर अगर हम बात करें स्पेसिफिकली फिलीपींस के साथ, आपको पता ही है कि फिलीपींस और china में रिसेंटली कितना ज्यादा टेंशन्स देखने को मिल रहा है। चाहे अलग अलग आइलैंड्स की बात करें उसको क्लेम कर रहा है china. फिलीपींस का कहना है कि देखिए यहाँ पर जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है वो 200 नॉटिकल माइल्स का होता है, लेकिन china उसको फॉलो नहीं करना। china तो क्या करता है, नाइन डैश लाइन उसने बना दिया और कह दिया है कि पूरा का पूरा साउथ चाइना सी उसी का है। तो इसकी वजह से क्या है कि भारत चाहता है कि यहां पर वो फिलीपींस को मदद करें। तो एक तरह से यहां पर china अगर कोई कदम लेता है हमारे बॉर्डर पर तो उसको कहीं ना कहीं हम यहां से भी काउंटर कर सकते हैं। और इसीलिए भारत जो है फिलीपींस के अंदर भी जो डिफेंस अताशे है उसको भेज रहा है। और आपको ऑलरेडी पता होगा कि हमने डिफेंस जो एग्रीमेंट है वो ऑलरेडी फिलीपींस के साथ किया है, जैसे ब्रह्मोस मिसाइल बेचने का 375 मिलियन डॉलर की डील हुई है और बहुत जल्द इसका जो सप्लाई है वो वो स्टार्ट हो जाएगा और वो फिलीपींस पहुंच जाएगा। फिर अगर मान लो फिलीपींस के साथ ये जो ब्रह्मोस मिसाइल की डील एकदम पूरी तरह से हो जाती है, जब यहां पर एक पॉजिटिव एनर्जी आ जाएगी, तो इसकी वजह से भारत दूसरे देशों को भी पिच कर पाएगा, जैसे इंडोनेशिया हो गया, वियतनाम हो गया, वहां पर भी हम बेच सकेंगे। फिर इसके अलावा तेजस फाइटर जेट वगैरह है, ये भी भारत का एक मेन मकसद है कि जो single engine Tejas fighter jet है जो कि काफी सस्ता भारत बनाकर दूसरे देशों को बेच सकता है, जैसे फिलीपींस, नाइजीरिया, अर्जेंटीना, इजिप्ट, वहां पर काफी पोटेंशियल है कि हम उन देशों में अपना जो तेजस फाइटर जेट है उसको भी जो है बेच सकते हैं। खैर, इसके अलावा अगर आप देखोगे जो अर्मेनिया है, अर्मेनिया भारत की मदद चाहता है। रिसेंटली आपको याद होगा अर्मेनिया और अजरबैजान में कितना बड़ा युद्ध हुआ था और पूरा का पूरा जो नगोर्नो काराबाख है वो अब अजरबैजान के अंडर में आ गया है। तो यहां पर क्या है कि अर्मेनिया भारत की कुछ मदद चाहता है। ऑल्दो आपको याद होगा एक डील हुआ था अर्मेनिया और भारत के बीच में पिनाका मिसाइल को लेकर, multi barrel rocket launchers Pinaka missile, उसको लेकर डील हुआ था। और इसी के तहत अर्मेनिया चाहता है कि इस तरह के कई सारे जो डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं, ड्रोन से लेकर कई चीजें, वो भारत उनको भेजे। इसके अलावा अगर हम बात करें यूरोप के साथ, तो यूरोपियन यूनियन के साथ भारत टू वे टाइज रखना चाहता है। देखो मैंने आपको बताया ना पोलैंड में, यहां पर आप देखोगे पोलैंड एक तरह से यूरोपियन यूनियन का पार्ट है। तो क्या हुआ था कि पिछले साल की बात है, यूरोपियन यूनियन ने एक और मिलिट्री अताशे जो है इनफैक्ट एक और नहीं, मतलब पहली बार यूरोपियन यूनियन ने अपना जो मिलिट्री अताशे है वो भारत में भेजा था। और इसी को देखते हुए भारत ने अब क्या किया है कि पोलैंड में वहां पर मिलिट्री अताशे जो है आपका रखने का निर्णय किया है, जिसकी वजह से हम यूरोपियन यूनियन के साथ भी बेहतर तरीके से जो है आपका मेलजोल कर सकें। खैर, इसके अलावा अगर आप देखिए तो जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है। अभी रिसेंटली बयान आया था राजनाथ सिंह जी हमारे डिफेंस मिनिस्टर का कि 21,000 करोड़ का डिफेंस एक्सपोर्ट भारत ने किया है और ये ऑल टाइम हाई पर है। अगर आप इसको कंपेयर करो पिछले 10 साल से, मतलब 10 साल पहले जितना हम एक्सपोर्ट करते थे हार्डली मतलब कुछ भी नहीं था, उसका 31 टाइम्स हमने पिछले 10 सालों में एक तरह से किया है, अचीव कर लिया उस चीज को। लेकिन स्टिल आपको पता है कि भारत सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर है। 2014 से 18 से अगर आप कंपेयर करोगे 2019-23 का, तो 4.7% हमारा डिफेंस इंपोर्ट बढ़ा है। तो एक तो देखो दोनों चीजें हमें करना है कि हमारे देश के अंदर यहां पर ज्यादा से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो और हम उसको खुद इस्तेमाल करें और उसको हम एक्सपोर्ट कर सकें, ये भारत का एक मेन पर्पस है। खैर कंक्लूजन क्या निकलता है, देखो कंक्लूजन यहां पर यह है कि बहुत जल्द आपको इंडियन आर्मी से, नेवी से, इंडियन एयरफोर्स के कई सारे जो ऑफिसर्स हैं, मिलिट्री ऑफिसर्स हैं, 16 देशों में भेजे जाएंगे। 16 देशों में हमने निर्णय लिया है कि जो अताशे है वो आपका ओपन किया जाएगा ताकि उन देशों के साथ जो हमारे मिलिट्री टाइज हैं वो इंप्रूव हों और यहाँ पर एक तरह से geopolitics के अंदर china को काउंटर करने के लिए, बाकी देशों को काउंटर करने के लिए ये काफ़ी बड़ा कदम हो सकता है। आपका क्या सोचना है इस पूरे कदम को लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो डिफेंस में एडवांस्ड टेक्नोलॉजी वेसल प्रोजेक्ट ये किस चीज से रिलेटेड है, ये चार ऑप्शन में से किस चीज से रिलेटेड है, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।